यह की धैम है कि आज कीौ आज की क्लास में हम बात करेंगे UUVこれは कि यह की और डिस्कॉस करने जा रहा है नियुक्त है कि कि यह क्वित सब्सक्राइब करेंगे कहीं सारे मिक्सपप ने बारे बाज करें आ पुरुिंगों Ms Дж Sc fatal आप पेशन्स बनाए रखेंगे रिकोर्डिंग की परमीशन मैंने दे दी है कर रहा हूं यूटूबब पैवी जा रही है कर रिकोर्डिंग के लिए पर साथ नोटिफिकेशन आपको तो फिर आईटी इंडिया सर्च करके देख लिए तो सबसे पहले हम बात करते हैं आज Excel VVA Micro Programming में Data types की हम Data types से स्टाल्ट करते हैं और मैं पहले बता दूँ कि हर 45 मिनट पे meeting वापस ये स्टार्ट होगा तो आपस आप उसी process से जोइन किजिएगा जिस process आपने जोइन इसे पहले किया था करने जा रहे हैं डेटा टाइप्स क्या यूज होता है चलिए आज के इस सेशन में लोगी के साथ डिसकर्स करते हैं पर आप प्लीज माइक को म्यूट कर लें अगर माइक म्यूट नहीं करेंगे फिर आप प्लास से बाहर हो जाएंगा ज़र तो हम बात करने जा रहे हैं VVA Micro Power Programming की और इसमें हम बात करेंगे सबसे पहले data types की data types इसी की आप internet भी देखते होंगे कि dim, RNG, integer, long इसे ऐसे define होता है ताकि होता क्या है चलिए आज की class आज इसी से शुरू करते हैं उसके बाद हम इसकी conditions, logic, loops इसके बारे में आगे की तरफ बढ़ेंगे एक action file हम open करते हैं और मैं पास office 365 है और मैं नाइन दगता है तो जब हम वीवे मैक्रो प्रोगार्मिंग यूज करते हैं तो हम ब्रेवल्स इस्वाल करते हैं मैं मुरूस में जाकर आप बताता हूं कि हम देते हैं यहां पर ब्राबर देते हैं इसकी जरूरत के उपरती है तो इस सीज को जाने है कि हम अगर मांगे कोई भी कैलिकुलेशन हो जैसे हमने आप फिप्टी प्लस थार्टी का रिजल्ट कहां पे स्टोर होगा तो इसको रिजल्ट को स्टोर करने की हमें एक लोकीशन की जरूरत बढ़ती है जैसे कि a1.value हमने किया एक्वल टू ए कर दिया तो यहां भी आप जब इसको रन करेंगे हम तो आप देखेंगे कि आपके a1 के उपर 80 टाइप कर दिया इस्टोर कर दिया लेकि प्रॉब्लम क्या होती है कि हर बार a1 नहीं होता है क्योंकि हो सकता है a1 में पहले से कोई value हो यूज होता हो सो मैं excel की किसी भी range को इस्तमाल नहीं करना चाहता हूं हम db programming में इस case में हम लोग एक variable लेते हैं जैसे हमने लेते हैं अब m क्या है जैसे आप mathematics में x y j लेते हैं उसी तरीके से मैंने यहां पे m इस्तमाल कर लिया तो यहां पे हमने m इस्तमाल करें अब मुझे कहें भी m की इसी 80 के जोग परेगी जैसे कि मैंने message box में लाल दिया तो वहां पे हम वापस m को ले लेंगे अब इसको हम play करेंगे तो यह m हमारा आ जाए इसका एक हो गया दूसरा कि अगर हमें calculation में एकीर value को कई जगह पर यूज करना हो और वह value हम input से लेना चाहते हैं या calculation करना चाहते हैं तो वहां पे हम value की इस्तमाल करते हैं जैसे की for example कि हमने यहां पे लिखाट d equal to हमने यहां पे लिखाल दिया input box और box में हमने बोल यहां पे लिखाल दिया कि enter date और ऐसा करने से क्या हो गया कि अब जाए रन होगा तो input box में एक date डालने की बात होगी यहां पे जो भी हम date डालेंगे और store हो जाएगा किस के उपर डी के उपर अब मुझे जैसे माली चैनल मंद शाहिए तो जैसे msg box यहां पे बोल दिये कि month और month में हमने बोल दिया d जैसे msg box मुझे year करना है यहां पे हमने year select किया और year में डाल दिया अगें d मुझे करना है msg box यहां पे date और date के अंदर में डाल दिया तो आपने देखा कि एक d तीन से तीन लाइन को value supply कर रहा है तो यहां से मुझे एक बार date कुछेगा हमने date डाल दिया यहां पे जैसे ok करेंगे देखे 1 2020 वहां आ रहा है तो तीन जगर supply कर रहा है तो तीन अलग-अलग input डालने के मुझे जरूरत नहीं पड़ी तो message works की रिकिया जाता है अब बात होती है कि हम long integer एक कब लेंगे कहां लेंगे कैसे define करेंगे कि हमें इसका use कहां करना है तो उस case में हम इस्तमान करेंगे अपने list of यह इसकी है तो यहां पर सबसे पहला होता है variables के लिए इसकी बात कर रहे है कि dim b as a byte यह हमारा byte है byte मतलब कि b के उपर आप 0 से लेके 255 तक के value ले सकते हो बिना किसी decimals को और बिना किसी negative value की है तो इसमें आप negative value नहीं डा सकते हैं इसकी एक limitations है अब यहां पर अगर हम बात करें कि integer कब ली जाती है यहां और यहां आर युक्वल टू माइनस बत्ती सजार माइनस बत्ती सजार संफिंग से पलस बत्ती सजार संफिंग हम डाल सकते हैं इस पे यहां डेश्मल स्कोर रिसीब नहीं करता है जी हां decimal सुनी होता है फिर अगरा आता है कि dim l as a long क्योंकि मुझे 32,000 से उपर की value डालनी होगी तो long इस्तमाल करेंगे और यहां l equal to यहां पर आपनी मुटी से value डाल सकते हैं लेकिन यहां दखिएगा यहां पर आपका decimal accept नहीं करता है long भी आपका decimal accept नहीं करता है तो यहां पर अगले value आती है d as a double double क्या करता है कि d equal to आप इसमें decimal भी रख सकते हैं और इससे उपर की value भी रख सकते हैं सबसे बड़ी value रख सकते हैं अगला आता है d d as a date इसमें आप कोई भी date वाली value डालेंगे किस भी format में डालेंगे तो वो date में convert कर देगा इसके बाद अगला आता है जैसे कि dim as a string इसमें string की value आल सकते हैं कोई भी न कर्टिकली value जैसे data भी हो, text भी हो, जैसे डामा चाहिए उसमें आप आल सकते हैं उसके बाद अगली value आती है dim as a layer, तो अब यह question आप लोग पूछ रहोंगे कि ऐसा क्यों कर रहे है मैं अभी थोड़े जैसे सब बताता हो आपको, फिर यहां पर अगला आता है v as a variant अब variant क्या करता है, जैसे आपने अगर कोई number डाला तो long हो जाएगा जदा number है तो double हो जाएगा, आप date डाला तो date हो जाएगा, जैसा डालोगे उस तरह से अपने आपको behave करेगा तो दूवरा जान लीजे, यह आपका byte होता है जिसकी limitation होती है, without decimal, without 0, minus 0 से लेके 255 तक, दूसरा आता हो है, r as a integer minus 32 से plus 32 जाल, without decimal, long में बड़ी amount की value डाल सकते हैं, 15 डिजे तक की, लेकिन ओधी without decimal दूसरा डाल सकते हैं, और यहाँ, dt as a date यहाँ दिख़ा होगा, इस पे आप date डाल सकते हैं, s पे कोई भी text डाल सकते हैं, और bl पे आप true and false, bl जैसे डालेंगे तो यहाँ पे true and false यहाँ डालेगा और variant आपका all rounder होता है, कि इसमें जो value डालोंगे उसके according बन जारेगा, यहाँ में question आती है, तो फिर हम variant ही हर जगए इस्तमाल क्यों ने करें, यहाँ कर सकते हैं, लेकि इसके भी कुछ rules है, वो समझ दिजिए, पिकि जैसे ही dim बत्रबता है dimension, कि आपके hardest के dimension में B नाम का data location create होगा, और उस पे byte long integer as a value store होगी, अब question यहाँ पर आता है, कि जब भी hardix में कोई भी event होता है, तो उस पे एक space, एक space require होता है, तो अगर byte लेते हैं, तो आपका 2 byte integer लेते हैं, तो 4 byte long लेते हैं, तो 8 byte double बे 16 होता है, ऐसे ही date में 8 होता है, विलियर में 4 होता है, इस तिंग में minimum आपका 8 byte और according to the text size, लेकिन आपका variance जो है, minimum 32 byte को capture require करता है, इसकी size को, अब पहला इसके question ही आता है, कि जब तो byte है, कि का फर्रक परता है, मेरे पास तो 8 GB, 16 GB हैसे, हार्डिक्स, रैम हैं, 1 TB, 2 TB का हार्डिक्स है, जी हां, कोई फर्क पड़ेगा, लेकिन ध्याम ने किएगा, जब भी एक subject आप define करते हैं, जब भी एक macro define करते हैं, तो उसका एक size होता है, बसलब कि macro की size होती है, 255 KB, इससे बड़ा macro हुआ, तो procedure to large का error आएगा, और आपका macro काम करना बंद कर देगा, अब यहां पर अगला option आता है, कि ठीक है चलिए, लेकिन अगर मैं छोटी मुटी macro बनाओ, तो कोई फर्क नी पड़ेगा, जी हां, छोटी मुटी macro पर कोई फर्क नी पड़ेगा, क्योंकि आप 10-25-90 के macro बनाते हैं, उसमें आप variety ले लिए, तो कोई दिक्कत नहीं है, तो यहां पर automatic to and false आजाएगा, ऐसा क्यों हो आया, क्योंकि हमने billion का इस्तिमाल किया हुआ, एक benefit इस तरह से होता है, तो सरह होता है, convergence, जैसे, मैं एक macro बनाता हूँ यहां पर, subject, हमने यहां पर bear, यहां पर, और यहां पर मैं देता हूँ, dim, जैसे हमने दे दिया, l as long, यहां प जैसे हमें, msc box में, आप l करते हैं, तो यह decimals को round कर देगा, अब आप इसमें अगर long के जगा तरह वेरियेंट कर दें, तो क्या यह round करेगा, नहीं कर राउंड, तो फिर आपको round करवाना हो, तो फिर इसमें आपको क्या करना पड़ेगा, round का function apply करना पड़ेगा, जी नह लॉंग या integer डाला, तो आप उसकी value c के according convert हो जाती है, अगर 36 है, अगर मैं आपको 56 करूँ तो 24 हो जाएगा, एक benefit हमारा यह होता है, कि जब भी हम इस macro के use करते हैं, तो हमारा round हो जाता है, इसके आपको टेंपरारी से hold करने के लिए, किसी जगा से input लेने के लिए, जब भ function apply करते हैं, formula apply करते हैं, उन cases में इसका इस्तिमाल होता है, अब चलिए, अब यहां पर हम कुछ calculation करते हैं, calculation यह बहुत असान होता है, तो हम mathematical calculation करते हैं, VVA के थुरू, और उसमें हम डालते हैं, अपनी message box को, MCL के नाम से बना रहा हूँ, मैं पहली macro, जैसे कि मेरे पास, मान लिजिए, कि यहां पी quarter 1 की sale है, यहां पी quarter 2 की sale है, और मुझे C पे growth चाहिए, तो मुझे quarter 1 की sale दिख गई, quarter 2 का sale दिख रहा है आपको, और मुझे इसमें growth चाहिए, तो growth कैसे बेंगा, यहां पी जैसे कि 25, 26, 25 होगे है, यहां 26, तो mathematics calculation के according, अब मैं यहां पी कहा करता हूँ, कि यहां लिखता हूँ, कि dim quarter 1, quarter 2, एक साथ हम दो variable इस तरह से define कर सकते है, as a long, यहां पी dim, यहां पे growth, g as a double, double क्यों किया, मैं बताता हूँ, तो यहां पे होगा, कि यहां पे हम लिखेंगे, quarter 1 पे value assign करना पड़ेगा, quarter 1 equal to range a2.value, और फिर यहां quarter 2 equal to range, यहां पे हमने डाल दिया, b2, b2.value, अब यहां पे हम calculation करना है, यहां पे range में g equal to, हमने बोला कि latest minus quarter 2 minus quarter 1 divided by quarter 1, लेकिर इसमे बोर्ड मांस में बता डालना पड़ेगा, यहां पे हमने message out करना है, तो range हमने बोला c2.value equal to, हमने यहां पे डाल दिया, g, अब इसको हम play करते है, तो आप देखेंगे, इसका result यहां पे आगए, बट इस decimal में, मुझे इसके percentage में चाहिए, तो दो तरीका है, एक दो जिसे कि हमने g यहां डाला, तो मैं इसमें एक format का pass डाल देता हूँ, कि format g और इसमें हमने डाल दिया 0,0%, अब मैं इसको play करूँगा, तो आप देखेंगे कि यहां पे आपका आगए है, पॉस्चन यहां आता है कि यह दो चलो एक सेल था, इसलिए कर देखेंगे हैं, लेकि मान लीजी कि में पास इस तरह से और बहुत सारे हैं, अब क्या देखेंगे, अब यहां पर यहां पर मैं यूज करने जा रहा हूँ, लूप, तो लूप का एक नया यहां यूज होगा है, कि लूप का इस्तमाल कैसे होता है, इसके बारे में यहां आपके साथ डिसकॉस करने बारे हैं, तो लूप कैसे इस्तमाल होगा, तो जिसके क्योंकि अगर यहां पर ऐसा हुआ, तो से भी A2, B2 ही ले रहा है, इसे माच से मैं उसे A3, A4, A5 सब का लेना होगा, कैसे ने, तो अब मैं यहां लूप इस्तमाल करता हूँ, तो लूप का यूज क्यों होता है, रिपीट करने लिए होता है, तो हमने दिखा 4, I equal to, चले, 2 से चले, यहां तक 11 तर, तो 2 यहां पर है, हमने 1 से लिखिये, क्योंकि 1 में लूप है, 2 से लेकर 11 तक चले, यहां पर मैंने 11 डाल लिया, और फिर मैंने इसको next आई कर लिया, अब यह क्या करेगा, कि जो code है, इसको 10 बार run करेगा, जी हां, 2 से लेकर 11 दस होगा, 10 बार 1 by 1 run करेगा, अब यह run कितना बार हुआ है, इसकी counting आई पर होगी, अगर मैं इसको step info से आपको समझाओ, यहां आप देख सकते हैं, मैं debug पर जाता हूँ, step info effort इसका shortcut होता है, तो आप देख रहे हैं, कि इसमें यहां पर किया, अभी आई जो है, आई भी एक विरेबर है, यहां पर embedded है, खाली, कुछ नहीं कि, जैसे मैं step info करूंगा, तो i equal to 1 हो जाएगा, 2 हो जाएगा, 2 से start is 2 हो गया, बाकी सारे procedure को run करेगा, 1 by 1, अब वापस जो है, आप देखेंगे, i यहां पर एक increase हो गया, 3 हो गया, तो जब इस चलता है, तो पहले next check करता है, कि i का value जो है, वो क्या 11 से छोटा है, अगर छोटा है, तो फिर 4 को वापस बेज़ देता है, कि वापस इसको run करो, फिर वापस i अपनी value increase करता है, अब यहां पर i check करेगा, कि 3 क्या less than 11 है, less than 11 है, तो फिर वापस loop को भेज़ेगा, और loop वापस देकि i पर 4 हो गया, अब यहां पर question आता है, कि अब मैं यहां पर 10 time चला रहा हूं, फिर भी result जो है, आप देखेंगे, सिफ single को ही दे रहा है, क्यों, क्योंकि हमने input जो लिया है, और c2 पर हमने output दिया है, तो इसको अगर मैं dynamic कर दूँ, तो 2 को increase में पर डाल दूँ कि, जैसे i increase हो रहा है, 1, 2, 3 हो रहा है, इस तरह से a भी हो, तो यहां इसके दो तरीके हैं, एक तरीका है, जो हम लोग इसमें c++ में use करते थे, कि r, एक हम यहां पर एक डिफान करते कर देते हैं, r को, और यहां भी sin, c2 के ज़़ार पर r कर देते हैं, यह चल सकता है, लेकिन problem क्या है, यहां पर, कि जब मेरे पास already i है, और i यहीं काम करता है, जो r काम करें, कि r चलेगा, तो r पहले blank होगा, blank plus 1 equal to 1, तो यहां पर a के साथ, a1 हो जाएगा, b1 हो जाएगा, और c1 हो जाएगा, फिर दुबार चलेगा, तो r already 1 होगा, तो 1 plus 1 equal to 2 हो जाएगा, तो यहां पर e हम ना करके, दूसरा तरीका जो mostly use करते हैं, कि इस i, जो हमारा 4 का i है, c को यही भी एक variable है, और इसका भी वही हुज है, अब मैं अगर इसको stop करूँ, और सुरू से यहां पर आकर play करता हूँ, तो आप देखेंगे, कि पूरा data हमारे पास percentage में आगे, तो यह mathematical calculations के लिए भी इस्तमाल की जाती है, अब यहां पी हमने variables लिए, इसलिए variables लिए, क्योंक कि यहां calculation करने में हमें बड़ी आसानी हुई, calculation करने में बहुत आसानी हुई, इसलिए, अब चलिए अगली calculation करते हैं, अगली calculation है, माली जब मुझे interest निकाना है, दूसरी सीट पर चलते हैं, हमारे पास principle है, हमारे पास rate है, हमारे पास time, तो मैं यहां कुछ सुटा सा data बना देता हूँ, तो मैंना select करता हूँ, और percentage में convert कर देता हूँ, और time में यहां पर, यह data हमारा बढ़ी है, और मुझे यहां पर interest रखना है, तो क्या होगा, कैसे करेंगे, पहले इसका matter बनाते हैं, तो यहां पर लिखते है, sub, inc, price, open, close, यहां पर हम देते हैं, कि dim, p, j, हम देते हैं, long, यहां पर दिम, यहां पर r rate, j double होगा, क्योंकि decimal हमेशा double में होता है, यहां भी हमने g को double लिया था, क्यों लिया था? क्योंकि g पे से calculation होगी, वो percentage की होगी, और percentage हमेशा decimal में होता है, और यहां पर integer भी ले सकता हूँ, क्योंकि 32,000 से जादा साल तो होगा नहीं, यहां पर byte भी ले सकते हैं, क्योंकि साल माइनस में होगा नहीं, और decimal में होगा यह नहीं, तो byte ले ले लिजिए, यहां पर हम 4 लगाएंगे, कि 4 i equal to, चले, 2 से लेके 14 तर, अब हम manual ले रहे हैं, हम आगे इसको automate करना भी सिखाएंगे, लोग में, तो 14 तक चले, और यहां हमने, नेक्स्ट आई कर दिया, यहां हम क्या कर रहे हैं, अगे रेंगे, लोग में में हम, र-A-N-G-E, र-A-N-G, र-A-N-G-E- र-A-N-G साथ हमने कममाइन किया आई हो और डॉट करके पेड़ करने यहां पर आपार हो जाता है और हापे एक जगाए बी के जगाए यहां सी है और यहां हम वापस कल्कुलेट करते है अभि यहां पर एक और करना पड़ेगा इमाउंट तो यहां दिम एमाउंट एजे हम यहां पर डबल दे देते क्योंकि एमाउंट भी डेश्मन में आ सकता है तो हमने डबल दे लिया अब डबल देने के बार मैं यहां पर लिखता हूँ एमाउंट इक्वल टू पी मुल्टिप्लाइबाई बाई वन प्लस आज डिवाइड बाई टुवेल पावर आफ पी मुल्टिप्लाइबाई टुवेल और फिर इन दोनों को एक ब्राइकेट में ले लूँगा मैं ताकि कैल्कुलेशन असानी से कर सका हूँ और उसके बाद इता हमें कैल्कुलेट कर लिया रिजल्ट अमाउंट पे हैं तो आपस हम देते हैं रेंज और एंज में देते हैं d d के साथ हम i को combine करते हैं .value equal to amount और फिर मैं इसको यहां से भी run करूँ या फिर मैं यहां से developer में जाके microset भी is को run कर सकता हूँ यहां पर दिक्कत लागया क्योंकि यह तो यहां पर टी देना पड़ेगा गलती में होई कि यहां एकल्कुलेशम को यूज करें अब आप करते हैं इसमें चलिए आप कि आए्री की बात करते हैं हेरे की बात मैं चली जानते हैं हभर हालो हभू सरस्थ में एक की लिया one-plus यह इसमें यह one-plus-r इसी फामुले को मैंने यहां पे लाला हुआ है अब यहां पर हमबात करते हैं रे कर साफंड तर्म तर्म को रिए को अब जैसे कि मांगें कि एक एक रेस्ट पर लोग से सथेल.. तो मैं यहाँ पर अगर बी इक्वल टू अगर मैंने 50 किया तो 50 रहेगा और जैसे बी इक्वल टू में नीचे 60 कर दिया तो मेरा 50 रिप्लेस होके 60 हो जाएगा तो मुझे 50 भी स्टोर करना है और 60 भी स्टोर करना है मतलब कि मोर्डर 1 फिल्ड को स्टोर करना है तो उस case में हम array data type का इस्तुमाल करते हैं जी हाँ array तो array कैसे define किया जाता है तो जैसे कि आप यहाँ पर dim हमने ले लिए आप पर मालेजिए o, o में आप कि कितने row और कितने column में करना चाहते हैं जी सिर्फ row का करना है एक ही column row तो 1,2 हमने 10 कर दिया अब यह होता है 1,2,10 और dim में यहाँ अचिए था और as इक अपना cast ले लिया जैसे long तो array क्या होता है कि एक ही variable पर same cast के multiple data store की जाती है तो अब मुझे value state करना होगा तो मैं यहाँ पर o और o के साथ हम bracket में 1 लिखेंगे और equal to कर देंगे 50 फिर o लिखेंगे यहाँ 2 कर देंगे यहाँ लिख देंगे 60 फिर o करेंगे और यहाँ पर लिख देंगे 3 equal to 50 इस तरह से ठीक है अब इसका use क्या होता है चलिए हम बात करते है अब जैसे की फोर एक्जामपल कि मेरे पास एक डिट सेंस फिगर राइट बहुत सारा फिटर यहाँ पर मेरे पास डेटा है अब मुझे क्या करना है कि मुझे इसमें से less than जो greater than 50 है उसका डेटा लेना है उस पे भी उसके multiply by 60 करना है और मुझे उसका result यहाँ F column में डालना है ठीक है incentive के नाम से कैसे करेंगे चलिए तो यहाँ पर subject हम यहाँ पर लालते है यहाँ पर लगाते है formula कि यहाँ पर define करेंगे dim अब यहाँ पर एक डिक्कत है कि अगर आपने dim जैसे कि हमने dt और यहाँ पर देपिया यहाँ पर दिक्कत क्या होता है कि यहाँ पर automate नहीं कर सकते यहाँ पर यहाँ कोई variable नहीं दे सकते define करते हैं अब कि यहाँ पर मेनूरी लिखना परेंगा तो इसलिए कोई फर्क नहीं बढ़ता यहाँ पर 100 लिख दीचे कोई दिक्कत नहीं अब यहाँ पर लूप लगाया कि 4 i equal to चले अब यहाँ पर हमने 2 से लिए अब यहाँ पर देता हूं कोई कि हमाना डेटा यहाँ 2 से रहना है डेटा को मैं 2 से start upload करना है तो अगर हम 1 कर देंगे या 0 कर देंगे तो फिर हां मुझा i में plus minus करना पड़ेगा तो ऐसा ना हो इसके लिए मैं यहाँ 2 से कर देता हूं कि यहाँ पर 2 2 चले इतना है हमाना डेटा 58 58 और सबसे पहले हमें load करना है dt के ऊपर तो हमें उससे पहले condition देनी है कि भाई जो हमारा range है इसमें greater than 50 होना चाहिए तो यहाँ के लिए if condition लगाते है तो मुझे single condition or single result देना है तो simple लिखना है कि if if deep यहाँ पर range यहाँ पर यहाँ पर यह के साथ i को combine किया dot value dot value is greater than 50 and dt और इसके अंदर हमने i डाल दिया equal to और same value को upload कर देना है अब यहाँ पर एक छोटी सी problem है कि कि अब यह तो मालक जाए कि integer या long कर देता हूं long और फिर मैं यहाँ पर if condition लगाने के बाद मैं इसको damn करके निचे तोरूं हम इसके अब भी स्थी नहीं है dt और dt से उपर लिखेंगे r equal to r plus 1 जो कि मैं इससे पहले रता था और यहां पर हम r देंगे ताकि 20 में कोई gap न हो जाए बना gap हो जाएगा और फिर and if यहां कर देते है और फिर यहां next आई गर देंगे तो जितने वी greater than 50 वाले results है यह यहां पर आपके student हो जाएगे अब उसकी उसमें multiply one by one multiply करके मुझे यहां डालना है हलाकि दूसरा तरीका भी है लेकि मैं यहां array पर हा रहा हूँ इसलिए मैं यह जाम पर दे रहा हूँ for j equal to चले one से लेके one से लेके अब यहां वह दिक्कत हो जाएगी one से लेके अच्छारी थोड़ी देने आपकी यह फिर से जोएँ होगा जोएं रिस से रिज़ु यहां कर लेज़ेगब लेगढ़ कि और से रिज़ु यहां two झाल झाल प्रविशन दे रहा हुए हलो हाँ सुन रहा हुए सर्य समझ में नहीं आ रहे है कोई समझ में आ जाए तो में लीए चलिए मैं भी रिकॉड कर लेता हूँ तो यहां पर जिसे की हमने यहां पर एरे की जो पूरी की पूरी जो एरे है उसका हमें देना पड़ेगा है कि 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 आप यहां पर देख लिजी ना कि मुझे अब एक चीज़ आनदी एरे का इस्तमाल कि होता है पर एक चीज़ को समझ लीजिये अगर यहां पर कि मुझे अगर माल लीजिये कि पांच पांच देटा इस टोड करना है तो मुझे यहां पर लिखना होगा dim k, a, b, c, d, e, f as a law ठीक है तिर मैं यहाँ पर a equal to 30 लिखूँगा b equal to 30 जो भी result value देना है वो हम यहाँ दे सको इतना लंबा करना पड़ेगा मान लिजे आपको कि एकाज सो करना हूं तब तो दिक्कत हुजाएगी क्या उस केस में हम हैरे लेंगे हमने बोला कि a या कि मान लिजे आपको बोल दिया dt या कुछ dt कर देता हूं dt और यहाँ पर हमने 5 दे दिया तो एजे लॉंग कर दिया अब मुझे यहाँ पर a के साथ 1 देना कि यहाँ पर 3 के साथ dt 1 equal to 20 dt यहाँ पर 2 और यहाँ पर 30 equal to 30 dt 5 या 3 d जो भी रखना चाहते हो equal to 60 तो हमें यहाँ पर 100 जो हमने डिफाइन किया और अलग अलग किया करने की जोची बढ़ी अब यहाँ पर आगर आप लूप में करना चाहो तो लूप में भी कर सकते हो जैसे कि हमने यहाँ पर लूप में स्टोर किया नहीं आप ऐसा नहीं करते हैं तो मुझे हर सेल के लिए अलग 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 डिफाइन करना पड़ता है और 57 वेरेबल डिफाइन करके फिर 57 बार उसको मैनुवली लिखना पड़ता है समझें तो जहां पर हमें एक से जधा वैलूप यूज करना हो वहां पर यहां पर मैं लगाता हूं लूप की फोर जे इक्वल टू चले वन टू चले यहां पर हमने दिए 57 और फिर हमने 57 नहीं यहां पर हमने बोला यह आपका यह जो है हमारा इंसेटिम एफ कॉलन में तो यहां पर हमने लिखा कि रेंज dot and और xless up और xless up में हमने दिया dot offset offset में किया हमने 1,0 dot value is equal to हमने बोला dt t dt और dt के अधर हमने i को लादा और इसको multiply by 60 कर दिया ठीक है अब इसको अगर मैं play करता हूं तो इसमें से सारे सिक्स्टी वाले गंटर इन 50 वाले को 60 से multiply करके यहां पे store कर देगा कुई कुए ये कप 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 कुए रिब कि हमारा एरे दो से है ना यहां दो से न करके मैं एक से कर देता हूं तब होगा पंस ही किजिए कि इस फाइंद करता हूं कि यहां पे जीरो क्यों आगया शुमी नहीं आ रहे है इस जीरो क्यों आ रहे है कि यहां यहां पर देख रहे हैं कि आपके पास नीचे जो है फालतू में जीरो क्योंकि वैलू तो हमारी 27 ही थी लेकि फालतू में नीचे आपका जीरो आ गया क्योंकि हमने एरे को यह नहीं बताया कि तुम अपनी छोटी वैलू से वड़ी वैलू के दरफ चलो कि लोवर बाउंड और यहां पे हमने डीटी कर दिया कि लोवर बाउंड से चले अपर बाउंड तक यू बाउंड यू बाउंड इसमें हमने डीटी डाल दिया कि लोवर बाउंड से अपर बाउंड तक चले और हमने इसमें डीटी डाल दिया अब इसको एक बार रहन करता हूं में अब इसमें प्रेटी आई रहे हैं उतना ही चलाई इसमें कि कॉमा ववन प्रेटी अब क्या हूं अब लोड आपन बाउंड मतंड़ के एरें चोटे से बढ़ा है वैलू की मतलब नहीं होता है लेकिन हाँ किसे लो हालो यह जो आपर रेंज लिखा है ना रेंज के वाद लिखा हुआ है इसलिए रेंज के बाद दो लिखना रेंज इंबेटेट के वाद क्यों लिखा हुआ है क्यों पूछ रहे हैं तो यहां क्या है कि मुझे एक के नीचे डालना यहां पर डालना है फिर इसके नीचे डालना है फिर इसके नीचे डालना है तो हमने क्या किया हुआ है कि हमने बोला कि अप एरू प्रेस करो तो यह चले जाओगे सबसे लास्ट वाले सेल पर फिर ऑफसेट को बुला कि एक कमा नीचे आओ और यहां पर डाल दो और इसी प्रोसीजर को दुवारा जब अपनाएगा एक एस पैसर जारते जाएगा जब आसे कंट्रोल के साथ जब अप करेगा त देखे यहां 65 पाया, ओफसेट फिर इसको एक रो नीचे कर देगा क्योंकि आफसेट में हमने इसको वन कॉमा जीरो किया हुआ है यहरो होता है यह कॉलन होता है तो कॉलन होता है कि कॉलन सेब रहेगा यह सब रहेगा तो पैसर हजार किद्धा प्या प्या आप 10 लाग पी ने सकते हो लेकि 55,000 मैं हमेशा से देता हाया हूँ क्योंकि हो सकता है कि यह माइक्सलेस वाली फाइल पर रन कर दे जहां 55,000 संथिंग रो ही होता है तो वहां भी वर्क कर जाए अब यहां मैं 10 लाग दे दूंगा तो एक्सलेस एक्सलेस पर वर्क करेगी बट एक्सलेस पर वर्क नहीं करेगी जहां पे 55,000 संथिंग ही रो होता है अब यह तो हुआ कि अपर बाउंड क्या होता है कि आपका जितना एरे डिफाइन है उस डिफाइन ही अक्वाली वेलू डाल देता है लेकिन इसमें मुझे एक उत्मादी चले जितना हमारी वैलू स्टोर है जो ब्लैंक है वर्क ना करेगी क्योंकि आप इसको रण कर रहे हो तो आप देख रहे हो कि वैलू तो आ रहा है फिर नीचे यहां पर ब्लैंक हो जा रहा है क्या हो जा रहा है यहां पर कोई पैलू स्टोर्ड नहीं है ब्लैंक मटीप्लाइवाइप आपे देख कर रहे है तो इस केसले में हम लूप ही लगाते हैं लेकिन फोर ओधनाटते हैं यहांँप लिखेंगे कि for each item in dt for each item in dt और field हम जो arrange लिया है कर रहे हैं तो वही रहेगा बट यहाँ पे dt के जगाँ पे item हो जाएगा और यहाँ पे next item हो जाएगा यह क्या करेगा यह उत्मा ही चलेगा जितना item मते जितना value store है आपके loop में इसमें dt में है और मैं इसको run करूँ तो आप देखेंगे कि अब इसमें 0 नहीं एक नहीं और यहीं आपके जगे कर दो आपके पेद्गक्ए टेखेंगे की डाएगा यह उड़ियू आपके लोगे बड़्य के लमें कि वेल्यू आपने कट कर दिये इसकी वेल्यू आपने जो डाला था जे वेरियेबल वह आई तिंग प्रोग्रामिंग में से कट हो गया हूं कि कट कर दिया उसे मतलब में यहां पी चला है कि यह समझने आ रहा है कि एरे जो है हमने बोल दिया फोर इच आइटन इन डीटी उत्माई वर्क करना चाहिए तो इसमें एक और है कि आप यहां पर जो है यह आड़ी तरीका है वह आगे वताओंगा आपको समझ में नहीं आए तो फिलाल इसको समझ लीजीए कि हम जो है एरे कोई लेते हैं जब मुझे मृतिपल वैल्यू को इस्टॉर करना होता है फिर यहां पर हम मृतिपल वैल्यू को इस्टॉर करने के लूप में इसको डाल यहां पर बस 1,2,3,4,5 करना होता है जब आरे में वापस लेना होता है तो उसमें दो तरीका है एक तो है कि आप इसको लोवर बाउंड अपर वाउंड कर सकते हैं आपको पता है कि एरे में जब डली होई है तो दिक्कत नहीं लेकि आगे चलके कुछ ऐसे भी होते हैं उसमें लिख शुबगे नहीं होते हैह जितने चाणि डली है किसी object के ऊपर चलेगा तो वहां पर हम इसका भी यूज़ कर सकते हैं और इसका भी यूज़ कर सकते हैं इसके बारे में आगे हम detail के साथ पढ़ाएंगे ठीक है बट अगी के लिए आप यह समझें कि हम array का यूज़ करते हैं multiple value को store करने के कि इसी को doubt है सब्सक्राइब करते हैं इसको आपने समझा यह जो है हाँ यह समझ रही हूं पर ऐसे इसको यूज़ कैसे करना है एक्चिन में क्या कर रहा है वह समझ में नहीं आ रहा है क्या करता है कि बैक अंदर में आपका इस तरह से टेबल बना देता है और इसके हमने बोला दिटी के पहले रो में गया और इसले क्रिजन में गया और यहां पर इस तरह से वह बैक गंड में टेबल क्रिएट कर देता है तो इसका यूज तव होता है जब हमें कई सारे वैलूज लेना होता है आगे-ज़गी जैसे माने लिस्ट बॉक्स पे या कॉंबो बॉक्स पे या फिर आपको एक डेटा में से कोई पर्टिकुलर कंडीशनल का एक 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 50 बार सारे वैलू आ जाए या फिर आप दुब्लिक प्रेट कि बाद को लिए तो सारे वैयलू निकाल लेंगे फिर एक एक वैलू चेक करेंगी कि फैहले से प्सक्राइब प्रेस इस स्टोर तो नहीं हो है कि आपको चिक व बाद करने का प्सकार से बात था कि अभी आप कंडिशन दिये कि जो ग्रेटर दें 50 है लेज दन 50 है उसके साथ 60 वो इंटू कड़के रिज़र्व दिए हमने पहले क्या किया हमने एक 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 डिफाइन किया पहला हमने पिर गोला चलेगा और 58 में से भी उसी करेगा जो ग्रेटर दैन 50 होगा कि ये अब यह क्या करेगा कि जितने भी की तैन 50 है उसको आइड में वहूंट करना पूंकि फिर वहाफ़ सब को मुल्टिप्लाइब करना है मुझे तो इसने 58 में से 27 वैलू निकाला और 27 वैलू को DT के उड़कर hold कर दिया फिर दूसरी लूप लगी और हमने बोला है कि जितनी वैलू hold है उसके according जाओ और उसको multiply 60 से करो और फिर इसको store कर दिया और किसी उड़ाओ गया है अब यह अभी हम जो लूप लगते हैं और फॉर से लेके next फॉर और next के विच में अभी इसमें दो चीज दिखने में आरे हैं एक तो हम आय का लूप लगा रहे हैं फॉर आई इस उकल टू वन टू हम रेंज दे रहे हैं आय तू 58 सम्थिंग और दूसरा लूप जो हम लगा है वो आयरे का लगा रहे है जो वो होड करता है तो इसका सिक्वेंस कैसा रहने का बात समझेए देखिए यहां पर हमने पहला लूप लगाया कू से 58 फॉर से लेके next तो फॉर और next यहां पर हमने इसकी जो स्टार्टिंग है और एंडिंग है कि लूप कितना पर कहां से कित पर maximum है तो यह एल बाउंड जो है कि का minimum लेगा और maximum लेगा और उसके अपर चलेगा और यहां पर आप देखी रहे हैं कि फॉर्ट के ही है आपर तीसरा है पता नहीं कि डीटी के ऊपर कितने वह लूप हो सकते 27 हो सकते 30 हो सकते 50 हो सकते 60 हमने बोला कि फॉर इस आइटम इन जो फोरीच के लूप है अंगे भी डिसकस करेंगे लेकिन जान जाए कि जब आप एक बता नहीं हो और एक कल्कूलेट नहीं कर पार तो क्या क्या है तो उस केस में हम और इस नहीं करेंगे आप एक चीज मुझे समझ में नहीं आया कि वह जरूरी है कि क्या है वहाँ पे दो तरीके का लुप था एक लुप सॉरी डेटाइप था वेरेबल पुब्लिक और स्टाटिस्टेक गोल पे आप एक बोलेंगे कि वह चीज क्या है और फिख भी यह प्राइब आप पड़ रहें पब्लिक पर रहा है अश्टेटिक से बारे में आपको आगे प्राइब ठीक है अब यहां पर हमने एले को पर लिया अब एले के बाद अगला जो आता है वाता है गलोब बैरबल अब इसके लिए मैं एक और मुनूर्स लेता हूं, ग्लोबल वेरेबल क्या करता है, जैसे कि अगर मैंने यहाँ पर subject, माल लिजे कि हमने एक macro बनाया, और यहाँ पर हमने लिखा, यहाँ भी वेरेबल दिया कि dim paj, हमने यहाँ पर paj, हमने यहाँ पर long दिया, और हमने p के value कहीं से लाई, या इसी पर हमने राज़ दिया 30, पैट से, अगर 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 यहाँ पर msg box के अंदर, एक और macro बनाता हूं, दूसरा, आरा, अगर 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 1 कर दिया, अब मैं चाहता हूं कि मुझे यहाँ पर msg box, इसमें वापस मैंने पी कर लिया, अब यहाँ इसको run करूंगा, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि blank हो, यहाँ इसको run करने के बाद भी run करूंगा इसको मैं, फिर भी आप देखेंगे कि blank हो, अब यहां भी धान लखिएगा कि एक variable जो आपका variable होता है पब्लिक variable जो होता है आपका एक variable दूसरे एक micro के दूसरे micro का variable को call नहीं किया जा सकता मतलब कि आप यहां अगर भी value calculate करते हैं तो आपको मेज़ूरान store करना पड़ेगा एक seed के अंदर करते हैं तो उसकी जो उम्र है इस एंड सब तक ही होता है जैसे एंड से खतम हुआ इस पर जो भी calculation store हुआ या यह भी value store हुआ वह सारे के सारे delete हो जाती है तो इसलिए मैंने बोला कि variable का यूज होता है temporary data saving location मज गया है लेकिन मेरी जरूरत है कि मैं चाहता हूँ कि मैं एक variable को कई सारे micro में यूज कर सका हूँ समझे तो हमें create करने पर एक global variable global variable के लिए सबसे पहले ऊपर जाए और यहां आप डालें कि जिम P as a log अब यहां पर P equal to 30 कर दिया और मालेजिए कि मैं यहां पर और करता हूँ कि P equal to हमने यहां पर P के साथ plus 58 और फिर यह तीसरा micro लिया और तीसरा micro में हमने यहां पर एक variable में हमने बुला कि P equal to P को multiply कर दिया 2 से और चौथा micro हम यहां लेते हैं उसमें हम P को store करते हैं यहां पर MSG box P करते हैं तो अब यहां पर मैं direct rr3 को run करूँगा तो यहां पर आप देखिए 0 करेगा अजब क्यों कि मुझे इस पर सोग करने कि सबसे पहले पहले मैक्रो मुझे run करना होगा फिर मुझे दूसरा macro run करना होगा फिर मुझे तीसरा macro run करना होगा फिर आगे आँ देखेंगे P आपको result दिख रहा है 176 दिखिया तो इस तरह से आप global variable की इस्तमाल कर सकते हैं कि जैसे आप मालेजे कि एक macro run हो उसमें जो calculation हुई है ओ calculation को आप दूसरे macro में call करना चाहते हैं तो global variable की इस्तमाल करेंगे और global variable की को हमेशा इसी तरह सी उच करते हैं कि किसी को doubt है अब जो जो इस जो चारो माइको जो हमने पना है तो इसको एक साथ हम रन ने कर सकते हैं तो उसके लिए फिर आपको एक पांच मांगा प्रेंगा ठीक है आपको सारे वाइट भाल करना हुगा है है और उस फिर लेना पड़ेगा ना में तो कि जब राण होगा अब जब यह रान होगा तो पी के स्टोर करेगा ना कि आप एक मुदूल में किया है उसको दूसरे मुदूल पर कॉल नहीं कर सकते है तो आपके गुदूल पर डिफाइन होती है सिर्फ एक मुदूल पर डिफाइन होती है अगला सबाब हलो यह सर अपनी जिसकी आप लोग जब इंटरेट पर बढ़ते हैं तो आपने सारा फूर्ट कर लिया प्लिफ करने के बार जब बटन पर क्लिक किजिएगा तो आपको फिल के गई सारी की सारी डिटेइल से यहां लिख जाती है प्लिफ करते हैं तो कहने के मतल की टेंप्र ली वह सेट कहां होता है जब सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करोगे तब ही उसको डेटा इसमें बेज़ता है अगर माल लिजी का आप फॉर्म बर दिये प्रियूंग करके कैंसल कर दिये या पर फाइल बंद कर दिये तो फिर द इंटरेट प्रेट का पेज पर फॉर्म बढ़ते गुगल लेलेजे तो आप प्रिवी पर क्लिक कर तक आपका शेशन होता है तब तक आपको आखी दूबी डेटा इंटी क्यों दिए वो दिख जाता है चाहे आपको नेक्स नेक्स कर लिजे आप या प्रिवियस कर लिजे लिजे मान रिचे लिए हम यूट्व पे वीडियो अफ्लोड करते हैं प्रिविट्व करते हैं हम नेक्स नेक्स करते तो मुझे दिख जाता है तो यहीं चीज इसका लिए होता जो आगले आपको यूजर सब्सक्राइब बनाऊंगे तो आपको दिखाना है आपने विजे या फिर नेक्स करेगा फिर देख लेगा कि मैं सारी इंफोमेशन हमें कहने कहने स्टोर कर नहीं होगी लोगा तो पूरी के पूरी गोड़ वैरेबल को आपस जिसे टेक्स मॉक्स को फिर गलोब वैरेबल उसको आपस करनेगा तो इसका मतलम है कि मदलो हमने multiple macro बनाये हैं तो जब हमने next next किया तो पहला हमारा macro हुआ रहा है तो डुसरा जबने next नेक्स किया तो सेकिट हमारा macro हुआ रहा है तो तो temporarily उसके लिए उसे कर लेते हैं जबतों फॉर्म एक्टीव एक तक आपके data आपका डेटा फ्लोग क्लीन हो गया फिर से दूबाद करेंगे ग्लोबल गना गया अब प्लोबल बनेटा प्लोड के अब बोलिये अब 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 वह बेड़ कर रहा हूं अब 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 यह जो आरर्ट्री मैक्रो एठीक है उसमें हम अगर उपर से अरर को कॉल करेंगे फिर आर्र-वन को कॉल करेंगे आर्र-टू को कॉल के उसके बाद मैशेज बॉक्ष पी रहेगा देन ऋड़क करना चाहिए गया ठाब कुल करना चाह्यां ऑधि कीली कििया नीन यह है अब यह अउत फिल इने कील करो कि यह आरड थ्री मैक्रो में मैं उपर से तीन मैक्रों को रन करूंगा लास्ट में मेरा कोड होगा का मैसेज़ बॉक्स पी आरड त्री आरड फोर मैक्रों का जरूवत नहीं यहां पर इस बताया कि एक साथ करने का तरीका यह है आधे टॉपक के तरह हमने अब ने अविजेए पढ़े हम रहा हमने और आत्षक कि अब नद 기ह की अब जीक है जैसे कि आपने यहां पे जैसे मैंने यहां पे लेता हूँ अगर मैंने यहां पे लिखा कि dim r as a long तो इसे क्या होगा कि r की कोई value store होगी कोई number या कोई value कोई data store होगा लेकिन अगर मालिज्य मुझे लिखा कि r as a range तो इस range के उपर हम कर सकते हैं हम लिख सकते हैं कि range range a1 ठीक है clear है अब आगे चलके मुझे कहीं भी लिखना है तो range a1 में लिखना पड़ेगा सिर्फ आ लिखना पड़ेगा आपके सारे बढ़कोंगा इसको बोलते हैं object लिखना राई एक question यहां रिखेगा कि जब भी आप अगर object define करते हैं कि range हो गया workbook हो गया worksheet हो गया, chart हो गया pivot हो गया, ऐसे जो object data types होते हैं उस पे हमेशा set होता है समझें? क्यों? क्योंकि अज़से मान लिजए मैंने इससे पूछा था कि ऐसा क्यों होता है तो उसने में plot जमीन खरी सकते हो जमीन खरीते हैं कि जेप ले जाओगे नहीं जमीन खरीदा नहीं जाता है अगर आप जमीन के बात करें अगर language में देखें जो तो जमीन transfer होती है उसका मालिकाना हग बदलता है जमीन हमान जहां है वही पर आता है तो कि वह एक object है एक land है वह changeable नहीं है उसी तरह से एवन हमारा एक object है एक हमारा Excel के आप एक एक लगाए वाल्ड है तो उस वाल्ड का एक ये जमीन है तो वह जहां है वही पर रहेगा जो नाम है वही रहेगा बस वह उसका transfer हो जाएगा उसके एक name हम define कर देते हैं हम एक short name define कर देते हैं इससे हमेशा set यूज़ करता है जैसे set लगता है यूज़ समझ जाता है कि हमें range a1 को r नाम दे देना है इस micro के लिए तो यह मुझी तरह से अगर मैंने बोला dim w as a work book और हमने आते कर दिया set w equal to active work book तो यूज़ दिम s as a s as a worksheet work worksheet or set s equal to अब यहाँ मैं गर देता हूँ seats और seat में माल ज़्यान में बोल दिया 5 तो इससे आगे ज़ितके और भी बहुत सारे objects आपकों समझाएगे तो इसका use क्या है अब आप सोच कहोंगे इसका use क्या है राइट अब जैसे कि मैं एक सोटा सा data सिट लेता हूँ उसमे बहा सा data लेता हूँ अब अब आइट अब आइट आहाँ अब आइट एट आई Ctrl D and Ctrl R ओके, थैंक यू तो जैसे कि आपने यहाँ पर देखा कि मैंने क्या किया यह हमारा जो है यह कुल सा बुक है हमारा यह बुक है हमारा बुक वान, अब मैं पास एक अलग बुक है, बुक टू अब मुझे बुक टू के अंदर मायक्रो बनानी है मैं यहाँ बुक टू में जाता हूँ विरेबल इंसार्ट करता हूँ अब यहाँ पर मैं देता हूँ सब RR प्रेकर मुझे यहाँ पर अगर इस डेटा रेंज को लेना है, तो क्या करना होगा उसके दो तरीके हैं मैं उसको कॉपी मैं जो मुझे को कॉपी करना है पर कई पर पेस करना है, फ्यूज पर मुझे बोल्ड अपलाई करना है, कई साथ अबजेक्ट उस पर डिफाइन करने है तो यहाँ पर क्या होगा सबसे क्या करना पड़ेगा मुझे लिखना पड़ेगा workbooks और इसमें देना पड़ेगा फिर book to dot select और फिर यहाँ पर हम देंगे workbooks select में यह same facts होगया यह activate होगा हम पर फिर sheets sheets में कौन सा data और select यहाँ activate फिर हमारा range k1 से कितना है q25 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 dot select और फिर इसको मुझे selection.copy या फिर कुछ करना पड़ेगा copy या फिर मुझे इसमें font करना है bold करना है जिस पे और बहुत साइज चार्ट लगाना है फिर लगाना है बहुत साइज एक्टिविटी करना है तो हर बार मुझे इस सारा code लिखना पड़ेगा समझे इस code को लिखने के बजाए मैं यहाँ पे एक variable लोगा यहाँ पे लिखना है और फिर मैं करेंगा सेट आप इक्वल टू वर बुक्स यहां पे आमें देविया बुक वन वर वन दो होगा न हाँ वन होगा सब्सक्राइज 1.xlsm .seats seat में हमारा हो जाएगा डेटा या seat1 जो भी है .range A65000 A1 से लेके A25 अब आगे मुझे कही भी करना हुआ तम लिखूंगा .copy अब मुझे बहुत साल 10, 20, 50, 100 code के बाद वापस मुझे इस पे bold करना है यहाँ पे r.font .color .color समझे तो हरवा इतना लंबा code लिखने की जरुरत नहीं पड़ेगा अगर define ना करें तो मुझे हरवा इतना लंबा code लिखना पड़ेगा अब हर code पेजिए आपे copy कर लिए यहाँ पे लिए r.select लेकिन select करने के लिए direct select करने के मुझे workbook पे जाना पड़ेगा पर seat पे जाना पड़ेगा फिर select करना पड़ेगा यहाँ पर लिख दी r.select अटिमेटी को पाथ लेगा यह हमारा होता है object variable object variable में workbook, range, seat सब ले सकते हैं उसके अलावा यहाँ पे एक और आता है dim object यह आगे चलके सिखाऊँगा कि इस पे हम अपना other application create कर सकते हैं set o equal to create application create object create object object और इसमें हम दे सकते हैं word application ms word को access करेगा powerpoint डालूँगा powerpoint कब लिख लेगा internet डालूँगा outlook डालूँगा access डालूँगा तो यह तो आगे की चीज़े है object भी होता है कुसा होता है process मतलब कि आप define भी कर से process जैसे कि माल लिजिए कि मुझे seat insert करना है तकि seat insert करने के साहा मुझे उसकी name भी change करना है मुझे उसकी position भी set करनी है मुझे उसकी background color भी change करनी है मुझे उसको hide भी करना है तो आप यहां पे set k equal to to seats dot add और फिर हम यहां पे लिखता है कि with k dot name equal to data name equal to data dot dot near dot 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 color तो विवी रे लास्ट मेंग दीजिए एंड विथ ऐसे आपको पॉर्स्टिस भी डिफाइन को जब्सक्राइब क्लियर है तो यह अभी एक बार और बंद होके होगा एक बार वापस रीज्वेंड करीजिएगा हलो सर जी सरी जब वीद के साथ किये ना यह एक्चली काम क्या करते हैं हम लोग है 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 सब्सक्राइज रहाएं है कि कौन सा कंडिशन पर हम लोग विट एंड विट कब यूज करते हैं कि तर्फिक रिकॉर्डिंग के पर्मिशन दे दीजिए ना कि क्या होता है कि जब मुझे एक ही अब्जेक्ट पर कई सारे काम करने हैं तो वहां बिद कमांगर आते हैं ताकि हमें बार-बार अब्जेक्ट देने की ज़रूरा ना पड़े जैसे कि माल लिजे मुझे रेंज एवन के उपर माल लिजे रेंज बीवन के उपर एवन के मुझे एक फॉर्ट अप्लाई करना है तो मुझे या लिखूंगा रेंज एवन से लेके एट ट्वेंटेन दोट फॉर्ण हम ने दरीा color ikol to रूइक तो उने दरीया दरीव और मुझे इसई location पर मुझे यहां पर इसकी font भी चेंज करनी है तो यहां पर font .name equal to जो नेम हें औडाल दे hm मुझे यहीं पर इसका size भी define करना है तो मुझे यहां पर .site .site sari कि इसको अंडर करना है तो मुझे यहां पर लिखना पर रहे हैं कि मुझे यह अब यह बार बार अप्लाई करना पड़ा है अभी चलिए छोटा अब्जेक्ट लिए कि हो सकता है अभी जो इससे पहले हमने आपको एक्जाम को दिया कि बरा अब भी हो सकता है कि अब बहुत जड़ा टाइप करना पड़ेगा यहां पर बिद कमांड यूज करें बिद और फिर आप फॉन्ट को या फॉन्ट दे दे उसके बाद यहां से बस आपको बस कर देंगा अच्छा साइज देना है अभी नहीं आपके देखिए प्लेज में उट कर लेजिए शोडारा पीछ और फिर यहां के आपने कर दिया सब्सक्राइब करनी है तो यहां पर एक सेक्शन होता है छोटा सब्सक्राइब करना है ना न इस अब अधली जांपल इसमें परते हैं अब हम बात करते हैं कंडिशन की अधी यहां पर इस कंडिशन के बारे देटा बनाते हैं चोटा सब्सक्राइब यहां पर देखिए कि हमारे पास यहां पर सेल्स है और मुझे करना है कि जो ग्रेटर दैन फिक्टी है उस पर यहां पर मुझे यहां पर हम देखिए फंक्शन सब और यहां पर हम देखिए लुप की फोर आई इको इसको डाइनेमिक कैसे करें इसको हम डाइनेमिक कैसे करें तो यहां पर आप इसके कई साथ तरीक है जैसे कि अगर आपको लगता है कोई ब्लैंक नहीं है तो आप यहां पर लगा सकते हैं अप्लिकेशन डॉट काउंट ए और यहां पर देदीजिए रेंज ए से लेकि ए तक इभी दे सकते हैं तो काउंट ए एक्सल का फंक्शन है काउंट ए क्या करता है बताता है कि आपके एक्सल में कितने टोटल सेल में डेटा फिल गया गया है लेकि इससे प्रॉलम होगी अगर ब्लैंक हुआ तो प्रॉलम हो सकती है तो उस केज में सबसे अच्छा हुपाय है जो में सबसे जबाद मैं यूज करता हूं तो वह दिखूंगा कि रेंज सबसे अच्छा है जो हम यूज करते हैं अब मुझे यहां पर देना है कि कंडिशन्स कि भी गेटर दें 50 है नहीं है तो मुझे सिंगल कंडिशन्स हों सिंगल रिजल्ट है तो सिंपल से हमां यूज करना है कि इफ रेंज इक साथ आई कंडिशन्स करना होगा एवी एवन पर देना है डाट वैल्य इस ग्रेटर दान फिफ्टी दान रेंज इक साथ आई को कंडिशन्स हो और यहां पर दो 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 वैल्यूज करता है तो यहां क्या है कि में पास सिफ सिंगल वान और सिंगल डिजल्ट और सिंगल कंडिशन्स है तो मैं इसको एक लाइन में दिदूंगा मुझे एंड इफ करने का जंजट नहीं है यहां इसको रण किजिए और देखिए यह नीचे तक आपके पास आगए लेकिन अपने में पास डबल मैं कि सिंगल इसल्ट लेकिन डबल कंडिशन्स हुए इसके मुझे क्या करना है कि थाउजन भी देना है और साथ में उस सेंज को कलर भी करना है अब इस वाजी फून को करना है अब जी अब जी रपन हां हां उसके एक लास बच्छी पाकी है ठीक सुनिए ना मैं भी क्लास ले रहा हूं यह भी क्लास का कॉल को आपको अब नहीं कुछ वाजी आये हुए थे लगाउट रहे है ओके सॉरी तो यहां पर मुझे क्या दरना है कि कलर भी करना है तो उस केस में हम यहां क्या करेंगे यहां पर हम फिर उसको तोरेंगे नीच लाएंगे पर फिर यहां पर लिखेंगे और यहां पर यहां पर यहां पर आपको एंड इफ लगाना पड़ेगा तो अब मैं इसको रण करूंगा तो आप देखेंगे यहां पर टिक कलर भी कर दिया देकि मुझे यहां इल्स भी देना है कि जिनके 50 से कम है उनको मैं यहां पर 50 देना चाहता हूं तो फिर आप तो यहां पर एंड इफ से के पहले इल्स लगाना पड़ेगा इसको बोलते है इफ इल्स और फिर यहां पर आप अपना रिजल लादेगा 50 तो बेसिकली इफ का यही में में साइट टेक्स होता है एक इस्प्रेशन मतलब कि कंडीशन्स दैंस डिजल ल्स एस पार्ट यह आपका आपका वाल्स पार्ट हो गया यह आपका वाल्स पार्ट होता है कि यह रहा है कुट आउट इसने लोग को इसमें अगला इस दाफ़ देते हैं अगर मुझे multiple conditions होता हूँ जैसे कि मुझे इसमें जो greater than 50 to 80 है उनको मुझे 800 देना है बतल कि multiple conditions लेकिन single result है यहां हम लूप से भी रगते हैं यहां पर इसको एक बन मैं score आयता हूँ कि यहां पर एक बन मैं score आयता हूँ मुझे यहां पर गड़ेगा गड़े देंट इकोल टू 50 और यहां पर आड़ इंग देंग के साथ अब यहां पर अब यहां पर एंडिफ करना ज़ोरी नहीं है अब डारे एक ही लाइन में इसको लिख सकते है यहां पर हमने multiple conditions लगा है तो दो condition को आप इस तरह से end दे के लगा सकते है result हमारा single है तो end दे के नीचे तोड़के end इफ देने की जरुरत नहीं है लेकि अगर में पास condition मुझे color भी करना है तो उस case में फिर आपको नीचे तोड़ना होगा और फिर इसमें आपको else देना पड़ेगा तो else नहीं मुझे color देना पड़ेगा और फिर आपको यहां पर end इत देना पड़ेगा और else है तो फिर आपको else भी देना पड़ेगा लेकि ये तो दो condition है लेकि में पास कई सारे condition होंतों कि यहां पर यहां पर सब्जेक्ट कर देता हूं और यहां पर नेम देता हूं पूजा और नीचे तक इसको ड्रैक कर देता हूं और यहां पर यहां पर पास और फेल देना है और इसमें कंडिशन क्या है कि जितने भी सब्सक्राइब सब्जेक्ट है सब में 30 से ज्यादा होना चाहिए करते हैं अलग प्रोग्राम बनाते हैं सब्जेक्ट अब यहां पर देते हैं कंडिशन लुपका के फोर यहां बेरेबल भी दे सकते हैं सब्जेक्ट वान कॉमा सब्जेक्ट टू कॉमा सब्जेक्ट थी कॉमा सब्जेक्ट फोर अब यहां देना चाहिए तो आरे भी दिया सकते हैं हासर में पूछने बारे थी कि इसमें एस वान एस टू एस टू एस ट्री फोर के जगट तो अदिक द्याल सकते हैं कि डिम में आप यहां पर अब सब्जेक्ट एज़ए तो तो इस दिक है कि अब यहां पर मुझे यहां कि S 1 dot range यह लूप में राना पहे है यह लूप में राना है यह लूप में राना है 4 I इकल पूचले 2 8 था को यह लूप में राना है यह लूप में राना है यह लूप में राना है सब्सक्राइब यह लूप में राना है S dot 1 equal to range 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 में हम देंगे a n if b mute कर लेजे dot c को copy करते है paste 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 यहां पे हमारा 2 हो जाएगा, यहां पे हमारा 3 हो जाएगा, यहां पे हमारा 4 हो जाएगा और B के जगा पे यहां हमारा C हो जाएगा, यहां हमारा D हो जाएगा, यहां हमारा E हो जाएगा we are condition होगा, कि if S1 is greater than equal to 30, S2 is greater than equal to 30, S3 is greater than equal to 30, S4 is greater than equal to 30, range, F, R, dot value, equal to, else, multiple conditions में आप इस तरह से कई सारे 365 से उपर and यहां पर लगा सकते हैं, एक पास है, बाकि सब फेल है, खेल है, लेकिन मुझे यहां पर यह भी देना है, कि कौन-कौन सब्जेक्ट में फेल हुआ है, या किसी एक सब्जेक्ट का नाम जाना है, तो मतलब कि मैं यहां पर नेस्टेड लूप भी लगा सकता हूं, इसको कॉपी करता हूं, सबको सेमी रखता हूं, और यहां पर मैं, और तो लगेगा लगेगा, यह सब लगेगा, बस बाकि सब्जेक्ट, यह सब्जेक्ट का थे से लोगेगेगा, तो सकते हैं यहां पर लग, इसको के लिए व तो सकते हैं, लोगेलाकिक्ट, मैं यहां पर इस तरह के आगे बढ़ा दे रहा हूं तो जब उड़ी नहीं के ऐसा ही बढ़ा आप अपनी हिसाब से एक ही लाइन में लिख सकते हैं मैं देता हूं ताकि समझने में आपको आशानी होगा कि कौन सा लुख किस के अंदर में यहां अगर एल्स में इसका मतलब है कि इसने चौथे सब्जेक्ट में फेल हुआ है एस फोर्स और यहां पे जितने इफ है उतने हमको एल्स भी करना परेगा तो एकाम करता हूँ मैं एल्स यहां पे एल्स और यहां पे लिक्ता हूँ रेंज एफ आई यहां beyond यहां पे यहां पे इस यहां पे यहां पे यहां पे सिट्जू हो जाएब subject2 तो यह देखिए यह पहले इफ है पहले इफ के अंदर में पूरा पार्ट है अगरे गेटर दन 30 हुआ तो दूसरे इफ को फॉरबर्ट करेगा नहीं तो सीधे यहां से एल से बाहर आ जाए अगर गेटर दन 30 हुआ तो दूसरे इफ के अंदर में ए है इनक today पार्ट है आदर पंगा ten फॉरबर्ट करेगा नहीं तो यहां से बाहर आजाएक का तिसरे इफ के ख़ाल करेगा दे तो बाहर आजायागा और ॥ाजएफ तो पास देगा अधरबाइब चौथियर समझेक्ट में फेल देगा तो इस तरह से हम ने स्टेडिव मतलब एक एक इफ में अलोंगर इस तरह से रखेंगे इसको बोलते हैं ने स्टेडिव क्या है यहां जलका सकते हैं इस स्टेडिव में जैसे मेंने अपनाा इशिव बताया था ना कि मेरे को अलग-अलग स्ट्रिंग वैलु के आपड इसमं उस्में इसमें चलेगा किसमें इसमें डारी को घ्ल Circ और यहां dot select करते हैं, तो क्या dot select होगा, उस select करने से कोई result लिखना, compare कि इसके साथ करेगा जैसे sir मैं बोड़ रही हूँ कि if a1 dot value equals to invited comma में दे रही हूँ order id और suborder id, बोड़ों में से कोई भी condition match हो तो वो उस cell को select करे मतलब ऐसा if condition करें कर सकते हैं, जैसी के जगा तो कुछ और भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत हैं मैं कर रही थी, तो sir वो होड़ नहीं रहा था, बार बार selection के जगर debug आ रहा था, तो आप एक बार खाली जो और के बीच में दिखा देंगी वो चीस, तो फिल में घर में उसको practice कर पाऊँ तूरा में ठीक है मैं दिखा दूँगा, अभी जो सीख रहे उसको सीखिये मैं, लें दूट जाए ठीक है ठीक है कि 0 to 40 हुआ 41 to 80 हुआ 81 to यहां पर हमने बोल दिया 100 और greater than 100 हुआ तो इस पर मुझे value देनी है 500, 600, 70 और इस तरह 700 और वहां 100 तो इसके लिए हम यहां पर is it की बात करते है सब प्राइके open और यहां पर यहां मैं यूज करूँगा 4 i equal to 2, 2 आप उसको automate भी कर सकते है या फिर अपनी result दे दीजे उसे 10 तक चले फिर next यहां पर मुझे condition देना है कि if range a के साथ यहां पर i को कमाई किया dot value is less than equal to 40 यहां पर यहां पर यहां पर condition है इस conditions को कॉपी करता हूं यहां पर होगा कि less than equal to 60 अगर ऐसा हुआ तो यहां value के जगर 500 जबाते मुझे 600 देना है और इसी तरह से आगे सारे चीज़ को combine करते से लिए 700 होगा अगर यह 80 से छोटा हुआ और यह हमारा 100 से छोटा हुआ इसको पापी करता हूं नीचे पेस करता हूं अगर यह greater than 100 हुआ तो 100 लास्ट में आपना है यह हमारा ELC है अगर आपका दूसरा condition तभी चलना है जब पहला condition हमारा false हो इसे उपर में किया था कि दूसरा इस तभी चलेगा जब पहला इस ट्रू हो बिलकुल इसका opposite है कि यह दूसरा इस तभ चलाएगा जब पहला if हमारा false है अगर बहुत ज़्यादा complicated है और काफी जाबे conditions देने हैं तो उस case में हमारे पास एक और तरीका होता है select case का जी हाँ अब यहाँ पर लिखेंगे select case जिसके साथ तो हमने बोला कि range object डाल दीजी कि range एक के साथ और अब मैं बोलता हूं कि case अगर a less than equal to 40 हुआ तो आप अपना result डालने चीए और इस लगाने के जरुद नहीं है case अगर less than equal to 60 है तो यहाँ पर 6 हाँ case less than equal to हमारा 80 है यहाँ के case is less than equal to 100 यहाँ के 700 1 यहाँ पर ठीक है और लास्ट में and select अगर अगर case क्यों लिखना जरूरी है अगर हम select range लिखा तो क्या होगा case क्यों लिखने का style है यहाँ अगर next आप लिखने का ठीक है इस जो आपजेक्ट है इसकी value को pick कर लेता है case पर case यहाँ जहाँ आपको उसकी condition इसमें चीह और भी होता है, जैसे आप बिट्वीन करना चाहते हैं, जीरो से लेके फुट्टी ताओ, यहाँ पे जीरो टू, फुट्टी कर सकते हैं, इस तरह से, फिर टू लगाने के तो, यह इसले लगाने के, ठीक है, ऐसे मान लीजे कि आपको कई साले वेरेबल देने हैं जार कि 50 हो, 60 हो, 80 हो, 90 हो, इस तरह से, इस तरह से आप कॉमा कॉमा भी दे सकते हैं, तो आपको और लगाने के, जैसे कि आपको इससे पहले बने प्गाना होता है, तो अगर दू में से कोई एक चाहिए, तो इसके लिए आप यहाँ पे और दे सकते हैं, तो यहाँ आओ यह हमारा select था तो condition यह select जो है यह object में आगा ना यह if condition है यह condition ही है जब आपके बाद complicated और बहुत ज्यादा हो तो यहां पी आपको के लेक्ट लगाने से फैदा होता है आपको बहुत सारे एक लगाने के ज़रूत नहीं पढ़ती है कि ओके सब्सक्राइब करें अब लोग हो सब्सक्राइब करेंगे और किरन जी अगली क्लास में हम आपकी जो टॉपिक है उसको टॉपिक रख लेंगे ठीक है सब्सक्राइब करेंगे अगली क्लास में हम आपको सब्सक्राइब करेंगे अब जो तो उसमें शीटें हैं 30 तो मुझे पुरे मंत की डेट डालने हैं उसके तो तो दिक्कत आ रहे सब्सक्राइब करेंगे अब शीट नेम पर मतलब जैसे शीट वन है तो देट लेले शीट टू है तो दो और शीट टी अटो त्री पूरी डेट इसमें पूल सी बड़ी बाद था है क्या लिए स्वार जी इसके लिए है हलो आज जी क्या लिए कोट इसके लिए सबसे पहले तो आप यहां पर लूप लगाएंगे इसके बाद यहां पर दिखेंगे कि आपके पास एक ब्रेवल यहां पर डीटी दिम डीटी एजिंटी एक डीट स्टार्टिंग का जो डीट है वह स्टार्टिंग का डीट यहां का इंटी कर देंगें इसके एक जैन या एक अप्रेव इस तरह से यहां पर डालेंगे प्रेवल यहां पर रहां कि कि इस स्ट्रड़ दॉद्ध दॉद्ध नहीं लगता दारा सिंट्रण पर दॉद्ध दॉद्ध नहीं दॉद्ध इसकी जए plus i-1, ddt, dd, dd, mmn, y, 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 या पिर कुछ और भी जान सकते हैं सर अब dt plus 1 minus 1 किये हैं अच्छा सरी, dt plus i minus 1 क्यों किया है क्यों किया है क्योंकि लास्ट का एक शीट में नहीं लेना है ना नहीं आज या पता ही है मैंने minus 1 क्यों किया यह यड को minus 2 किवले है नहीं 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 साथाथा नहीं अच्छा सरे ओद यह जाया गाल, नहीं लेकि एक दीर पहले का जायागा ना कर ना करना का गए है कि अप्र हुआ है कि है है तो आपका एक से तीस तक जाएगा करके देखना हो कि परफेसर मैं हंडर पर्संट प्रूफ रिड़ है इसमें गलत होने सीट्स हां पर सीट्स ने होगा करके देखोंगी तो समझ में कैसे वह कर रहे हैं कि सब्सक्राइब कुछ शीट हो पर आपने हिसाब से में मेरे सीट्स नहीं करेंगा तीसीट यहां पर चार से पास शीट्स आप शीट्टे एड़ है पर चार पाट पर शीट्स नहीं करेंगा जाए जद्रेंगे वह प्रेल है अब यहां पर आई वन वन फोट सा बेर संग विक्ति प्रेल है अब यहां पर आई वन उन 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 तो एक अप्रेल में एक जूरेगा दो अप्रेल हो जाएगा ना अब यहां पर शीट्स नाम और भी है पहले से कि मैं करता है कि यहां कि दो अप्रेंस अच्छा हो गया ना ठीक सब्सक्राइब इसलिए मैंने यहां पर मैंने सब्सक्राइब की जगह पर खाली वन टू थ्री टाला है हां सर समझ में आई तो डालना पड़ेगा ना क्योंकि नेक्स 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 तभी तो जड़ेगा अगला डेट को क्या होगा डेट डिफाइन होगा आई से अगर तीन सीथ है तो तीन एड होगा एक मैंने सोगा था तीन डिफाइन अगली क्लास में और सर आप जो मैंच फंक्शन सिखाया थे ना हम किये थे वहां पर स्टेट था ही नहीं तो उसके रिप्लेस में पहले का वैलू ले ले रहे हैं मुझे शमश्में नहीं आ रहे है आपना निक्स बोगा आज जो मैंने समझाया है उस पर ध्यान दीजिए ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है स्क्राइब औके बाइब